जय माता दी दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। तो कन्या राशि वालों, हम बात करेंगे दिनांक 11 सितंबर शनिवार यानी शनि देवता का वार। मित्रों, कैसा रहेगा आज का यह दिन आप लोगों के लिए? आज के दिन आपको क्या क्या शुभ सूचनाएं मिलने वाली है, क्या क्या अशुभ सूचनाएं मिलने वाली है, साथ ही मित्रों आज के दिन आपको किन क्षेत्र में किन चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। तो मित्रों, सटीक खगोलीय ग्रह गोचर पर आधारित यह राशिफल आप सभी के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। आप सभी से विनम्र अनुरोध है कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा। साथ ही मित्रों, जो भी जातक वीडियो को सबसे पहले लाइक करेगा, कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखेगा, माता रानी उनकी हर मनोकामना पूर्ण करेगी। तो चलिए मित्रों, आपका कीमती वक्त गवाए बिना बढ़ते हैं आपके महत्वपूर्ण राशिफल की ओर। तो मित्रों, घर परिवार तथा संबंधियों के साथ आज अच्छा समय व्यतीत होगा और अपने संपर्क सूत्रों तथा मित्रों से मुलाकात लाभदायक रहेगी। परंतु मित्रों, कुछ समय से आप अपने व्यक्तित्व में और अधिक सकारात्मक बदलाव लाने का प्रयत्न कर रहे हैं, उसमें आपको सामाजिक व पारिवारिक सराहना भी प्राप्त होगी और किसी अनजान व्यक्ति से कोई महत्वपूर्ण बातचीत या काम करने से पहले उसके बारे में अच्छी तरह विचार विमर्श तथा जांच पड़ताल अवश्य करें मित्रों, क्योंकि छोटी सी लापरवाही से आपके साथ धोखाधड़ी हो सकती है। और बिजनेस में किसी भी तरह के बदलाव की कोशिश ना करें, जैसा वर्तमान में चल रहा है उसी पर ध्यान रखें। और नौकरी पेशा लोगों को अपना काम बहुत ज़्यादा ध्यान से करने की जरूरत है मित्रों। पति पत्नी का आपसी सहयोग घर परिवार की व्यवस्था को उचित तथा खुशनुमा बनाकर रखेगा और प्रेम संबंध मर्यादापूर्ण रहेंगे। परंतु मित्रों, बदलते मौसम की वजह से कुछ सुस्ती व थकान महसूस हो सकती है। आप अपनी प्रभावशाली तथा मीठी वाणी द्वारा अपने दूसरों पर अपना प्रभाव बना लेंगे और लोग आपके व्यक्तित्व से प्रभावित रहेंगे। और मित्रों, घर में किसी खास इंसान के आने से किसी महत्वपूर्ण मुद्दे पर विचार विमर्श भी होगा। परंतु कभी-कभी ज़्यादा आप में केंद्रित होना तथा अहम की भावना रखने से आपसी बातचीत में कुछ विवाद विवाद उत्पन्न होने की स्थिति बन रही है। अपने इन गुणों को सकारात्मक रूप में उपयोग करें तो बेहतर परिणाम प्राप्त होंगे। और आज अपनी रुकी हुई पेमेंट कलेक्ट करने तथा आर्थिक स्थितियों को मजबूत करने में ध्यान केंद्रित रखें, आपको काफ़ी हद तक सफलता प्राप्त होगी। और नौकरी पेशा लोगों को कोई स्थान परिवर्तन संबंधित सूचना मिलने की भी संभावना है मित्रों। पारिवारिक सदस्यों के साथ मनोरंजन संबंधित कार्यों में भी समय व्यतीत होगा तथा घर में मेहमानों के आगमन से चहल पहल भरा खुशनुमा माहौल रहेगा। और मित्रों, आप अपनी धन संबंधित कुछ नीतियां योजना बनाएंगे, उसमें सफल भी रहेंगे, इसलिए प्रयास करते रहें। और पारिवारिक सुख सुविधाओं पर भी खर्च होगा। किसी नज़दीकी मित्र के यहाँ धार्मिक समारोह में जाने का अवसर भी बनेगा। अत्यधिक खर्चों की वजह से आपका बजट बिगड़ सकता है, इसका अवश्य ध्यान रखें। और घर के किसी व्यक्ति की व्यवस्था को लेकर कुछ चिंता रहेगी, अपने व्यवस्था समय वैसे कुछ समय उनकी देखभाल के लिए अवश्य निकालें। और बिजनेस में सुधार या स्थान में कुछ बदलाव करने की जरूरत है, ऐसा करना आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। ऑफिस के माहौल में राजनीति जैसी गतिविधियां हो सकती है, इसलिए थोड़ा सावधान रहिए। और जीवन साथी की अस्वस्थता की वजह से घर की व्यवस्था गड़बड़ा सकती है। उनके स्वास्थ्य तथा परिवार का अवश्य ध्यान रखें मित्रों। स्वास्थ्य तो ठीक रहेगा, परंतु खान पान और दिनचर्या संयमित रखना आपके लिए अति आवश्यक है और निवेश संबंधित गतिविधियों पर समय व्यतीत होगा और काफी हद तक सफलता भी प्राप्त होगी। परंतु मित्रों, खर्चों की अधिकता रहेगी और आय के साधन भी बने रहने से दिक्कत महसूस नहीं होगी। कुछ समय पारिवारिक तथा सामाजिक गतिविधियों में भी व्यतीत करें। ज्यादा आत्म केंद्रित होना आपके संबंधों में खटास उत्पन्न कर सकता है। अपने व्यवहार में लचीलापन बनाकर रखना अति आवश्यक है मित्रों। कार्य क्षेत्र में किसी प्रभावशाली इंसान का योगदान आपको बिजनेस संबंधित नई उपलब्धियां देगा। सरकारी सेवा वाले लोगों को भी अपने कामों में अच्छा योगदान देने से उच्च अधिकारियों की सराहना प्राप्त होगी और पति पत्नी के संबंधों में किसी छोटी सी बात पर तकरार उत्पन्न हो सकती है। अपने स्वभाव को सहज बनाकर रखें और किसी भी बात को अधिक तुल ना दे। और मित्रों, विशेष ध्यान रखिए, अचानक ही किसी अनजान व्यक्ति से मुलाकात होगी और आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होगी। परंतु मित्रों, अगर कोई प्रॉपर्टी बेचने संबंधित योजना बन रही है तो उस पर अपना ध्यान पूरी तरह से केंद्रित रखें और विद्यार्थी अपने पढ़ाई के प्रति पूर्ण एकाग्रचित रहेंगे। मित्रों, किसी वरिष्ठ सदस्य के स्वास्थ्य को लेकर जरा भी लापरवाही ना बरते। कोई कोर्ट से संबंधित मामला अभी उलझ सकता है, इसलिए किसी योग्य व्यक्ति से सलाह अवश्य लें। मित्रों, आज मार्केटिंग तथा मीडिया से संबंधित सभी काम सुचारू रूप से संपन्न होते जाएंगे, इसलिए पूर्ण रूप से इन कार्यों के प्रति प्रयास करते रहें। आर्थिक स्थिति बेहतर रहेगी। नौकरी पेशा व्यक्तियों का भी ऑफिस का वातावरण शांतिपूर्ण रहेगा और पति पत्नी के संबंधों में खट्टी मीठी नोकझोंक संभव है, परंतु आपसी संबंधों में और अधिक नजदीकियां ना आने दें। मित्रों, कन्या राशि के लोग अपने कार्यों के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित रहें। इस समय ग्रह स्थिति आपके लिए उचित भाग्य का निर्माण कर रही है, इसलिए इनका भरपूर सदुपयोग करें। मित्रों, कोई पारिवारिक धार्मिक भोजन संबंधित योजना भी बनेगी और मन में कुछ नकारात्मक विचार भी उत्पन्न हो सकते हैं। इसका असर आपकी नींद पर भी पड़ेगा। सकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों के साथ अपना समय व्यतीत करें तथा कुछ समय एकांत में बैठकर आत्मचिंतन भी अवश्य करें। व्यवसाय में गतिविधियों के प्रति आपका पूरा ध्यान केंद्रित रहेगा। दूर दराज क्षेत्रों में महत्वपूर्ण संपर्क स्थापित होंगे और अच्छे ऑर्डर भी मिलने की संभावना है। मित्रों, अपनी योजनाओं को किसी के समक्ष जाहिर ना करें क्योंकि आपके साथ कोई चीटिंग कर सकता है। परिवार तथा व्यवसाय के बीच उचित सामंजस्य बनाकर रखने से दोनों तरफ सुकून भरा वातावरण रहेगा। प्रेम संबंधों में भी प्रगाढ़ता आएगी और अधिकतर समय सामाजिक व राजनीतिक गतिविधियों में व्यतीत होगा। संतान के करियर संबंधित किसी समस्या को किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति की सहायता से सुलझाने में सफलता मिलेगी और घर के बुजुर्गों का स्नेह और आशीर्वाद आपके लिए भाग्योदय दायक रहेगा। मित्रों, किसी किसी समय आप अपने स्वभाव में चिड़चिड़ापन तथा उदासी महसूस करेंगे, जिसका असर आपकी कार्य क्षमता पर भी पड़ सकता है। मित्रों, किसी भी प्रकार की यात्रा संबंधित प्रोग्राम को स्थगित ही रखें। कुछ चोट लगने जैसी संभावना प्रतीत हो रही है और कार्य क्षेत्र में बाहरी और पब्लिक से रिलेशनशिप को अधिक मजबूत बनाएं, अपने काम की क्वालिटी पर पूरा ध्यान दें, अपने व्यवसायिक कार्यों की एडवर्टाइजमेंट और अधिक करने की आवश्यकता है। और मित्रों, इसके लिए घर के किसी वरिष्ठ सदस्य की सलाह भी सहायक रहेगी। परंतु मित्रों, घर का माहौल में डिसिप्लिन बनाकर रखना अति आवश्यक है। विवाहेतर संबंध की वजह से पारिवारिक जीवन में कुछ समस्या उत्पन्न हो सकती है। अपने अंदर ऊर्जा व आत्मबल की कमी महसूस होगी और मेडिटेशन व योगा पर भी कुछ समय व्यतीत करें। जी हाँ मित्रों, आप अपनी कार्य प्रणाली में कुछ परिवर्तन संबंधित योजनाओं को क्रियान्वित करेंगे, जिससे आपकी कार्य क्षमता और अधिक सशक्त होगी और धर्म कर्म से जुड़े मामलों में भी आपका योगदान रहेगा। इन कार्यों से आपको मानसिक सुकून भी प्राप्त होगा। प्रेतक संबंधित कोई वाद विवाद बढ़ सकता है, इसलिए इससे संबंधित कार्यों को स्थगित ही रखें और धन संबंधित कार्य करते समय अच्छी तरह विचार विमर्श अवश्य कर ले। अपने गुस्से पर भी काबू रखना अति आवश्यक है मित्रों। अभी कार्य क्षेत्र में गतिविधियां पहले की तरह ही रहेगी। इस वक्त की गई मेहनत से आने वाले समय में अच्छे नतीजे हासिल होंगे और अपने कामों के लिए पूरी तरह समर्पित रहें मित्रों। नौकरी पेशा लोगों के लिए भी अच्छी परिस्थितियां बन रही है। जीवन साथी का आपको भावनात्मक सहयोग प्राप्त होगा, जिसकी वजह से आप अपने कार्यों के प्रति पूरी तरह ध्यान केंद्रित कर पाएंगे। परंतु घर व बच्चों के लिए भी कुछ समय अवश्य निकालें। स्वास्थ्य तो ठीक रहेगा, परंतु कभी-कभी आत्मविश्वास मनोबल में कमी महसूस होगी। मानसिक स्थिरता के लिए मेडिटेशन बहुत जरूरी है मित्रों। आप अधिकतर काम स्वयं ही योजनाबद्ध तरीके से पूरा करने की कोशिश करेंगे। आपके स्वभाव में भावुकता और कोमलता की वजह से लोग सहज ही आपकी तरफ आकर्षित होंगे और आपकी सलाह उनके मनोबल व आत्मविश्वास को और अधिक बल प्रदान करेगी मित्रों। कभी-कभी आपके काम में भी रुकावट आने से कुछ समय व्यर्थ होगा, परंतु दोबारा से अपनी एनर्जी को एकत्रित करके अपने काम पर लग जाएं। आप अवश्य सफल होंगे। अपनी बाहरी गतिविधियों को अभी स्थगित ही रखें, क्योंकि अभी कोई लाभ होना ही होने वाला है मित्र। व्यापारिक गतिविधियों में किसी भी तरह की चिंता करने की जरूरत नहीं है। बस अपने कामों को योजना बनाकर सही तरीके से करते चले, सफलता जरूर मिलेगी। और नौकरी पेशा लोगों को अपने कार्यस्थल पर कोई महत्वपूर्ण अथॉरिटी मिलने की उचित संभावना है। पति पत्नी के संबंधों में नजदीकियां आएगी तथा कोई पारिवारिक संबंधित कार्यक्रम भी बन सकता है। आप तो पहले भी आगाह किया गया है कि खांसी, जुकाम व गले संबंधित किसी भी परेशानी को नज़रअंदाज ना करें मित्रों। धार्मिक संस्थाओं से जुड़ना तथा सहयोग करना आपको बहुत अधिक मानसिक सुकून देगा। साथ ही आपके मान सम्मान के साथ आत्मिक उन्नति भी होगी और प्रॉपर्टी से संबंधित खरीद फरोख्त संबंधित योजनाएं बनेगी, जो सफलता भी हासिल करेगा। और मित्रों, किसी भी प्रकार के पेपर वर्क करते समय बहुत ही अधिक सावधानी बरतें। छोटी सी गलती आपके लिए बहुत बड़ी परेशानी का कारण बन सकती है। अभी धन संबंधित मामले कुछ मंदे ही रहेंगे और व्यवसायिक गतिविधियां सामान्य रहेगी। साझेदारी से जुड़े बिजनेस में सहयोगियों और कर्मचारियों का पूरी तरह समर्पित भाव व्यवस्था को उचित बनाकर रखेगा। और नौकरी में दूसरों के मामले में हस्तक्षेप ना करें मित्रों। पति पत्नी के संबंध खुशनुमा रहेंगे। प्रेम संबंधों में भी पारिवारिक स्वीकृति मिलने से बहुत अधिक मानसिक शांति प्राप्त होगी। और ध्यान रखिए, आपको ऐसा महसूस होगा कि ईश्वरीय शक्ति का आशीर्वाद आपको मिल रहा है, क्योंकि सभी काम सुचारू रूप से संपन्न होते जाएंगे और आपको अनायास ही आत्मिक शांति महसूस होगी। मित्रों, रिश्तेदारों तथा पड़ोसियों के साथ संबंधों में और अधिक सुधार आएगा और किसी नज़दीकी रिश्तेदार के विवाहित संबंधों में अलगाव उत्पन्न हो सकता है। आपकी मध्यस्थता से उनके लिए अनुकूल साबित होगी और आय के साधनों में भी कुछ कमी रहेगी, जिसकी वजह से मन कुछ परेशान रह सकता है। मित्रों, व्यवसायिक गतिविधियों में ध्यान लगाना बहुत जरूरी है। बेहतर होगा कि अपनी कार्य प्रणाली के परिवर्तन संबंधित योजनाओं पर दोबारा से विचार विमर्श करें और इस समय बहुत अधिक मेहनत और फायदा कम होने जैसी स्थितियां बनी हुई है। दाम्पत्य जीवन सुखद और सौहार्दपूर्ण रहेगा तथा आपसे संबंध से द्वारा घर की व्यवस्था भी उचित और अनुशासित बनी रहेगी। प्रेम संबंधों में एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करें। मित्रों, मौसम की वजह से शरीर में दर्द व हल्के बुखार जैसी स्थिति भी रह सकती है, इसलिए मित्रों अपनी दिनचर्या को संयमित रखें। परंतु क्रोध और जीत जैसे नकारात्मक जैसी नकारात्मक बातें अपने स्वभाव में ना आने दें, इनकी वजह से आपके कई काम बिगड़ सकते हैं। इस समय लाभ से संबंधित गतिविधियों में भी कमी आएगी, परंतु तनाव ना ले और निकट भविष्य में जल्द ही सब ठीक हो जाएगा। मित्रों, आपका व्यवहारिक नजरिया कार्य क्षेत्र में कई मामलों को सुलझा सकता है। पारिवारिक गतिविधियों से जुड़े व्यवसाय कुछ मंदे रहेंगे, परंतु अभी की गई मेहनत का परिणाम निकट भविष्य में सफलतादायक रहेंगे। पति पत्नी के बीच कुछ तकरार रहेगी, परंतु अचानक ही मित्रों के आगमन से घर का वातावरण पूर्ववत सुखद हो जाएगा और स्वास्थ्य तो ठीक ही, परंतु वर्तमान वातावरण की वजह से लापरवाही बिल्कुल भी ना बरते मित्रों, तथा नियमों का पूर्ण रूप से पालन करें। तो मित्रों, हमारी यह वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही मित्रों, वीडियो को लाइक करने के बाद हमने नीचे कमेंट सेक्शन दिया हुआ है, वहां पर जाइएगा और लिख दीजिएगा जय माता दी। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वह जो स्क्रीन पर लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा, वह पास में वह घंटी भी दबाकर हमारे यूट्यूब चैनल से अभी जुड़ जाइएगा।